असलाम अलेकुम वेल्कम टू स्कुलिंग स्ट्रीट आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि स्लो कीबूर्ड को हम कैसे फिक्स कर सकते हैं जैसे कि अभी हमने मैं एक डाकुमेंट आपनी किया है अब इस पे हम कोई चीज़ टाइप करते हैं तो यह देखें मैं प्रेस किया हुआ है बट यहां पे बहुत स्लो मोशन में यह लिखा जा रहा है तो इस स्लो कीबूर्ड को हम कैसे फास्ट कर सकते हैं इस प्रॉब्म को कैसे फिक्स कर सकते हैं उसके मितलके में सुट्री में बात कर नहीं अगर आप चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको न्यू वीडियो के अप्टेट्स आती रहें let's see how we can fix it दो मत्र आपको बताऊंगा number one, आप start button पर right click करोगे और यहाँ पर run पर click करता होगे तो आपके बास यह छोड़ी सी window open हो जाएगी इसमें आपने लिख रहा है control keyboard control keyboard लिखने के बाद आपने इसको कर देना ok यहाँ पर ok करोगे तो आपका यह window open हो जाएगी अब यहाँ पर देखिया आपका keyboard की settings है यहाँ पर repeat rate यह बिल्कुल slow होगा आपका meet में होगा लेकिन आपको इसमें को fast करता होगे यहाँ आपको fast करोगे और apply करोगे यह देखिये इसकी speed fast हो चागी as compared to before जैसके हमने पहले s का button press करीकर रखा था बहुत slow motion लिखा जा रहा था अभी हम s का button press करीकर रखते हैं तो यह fastly लिखा जा रहा है तो slow keyword ऐसे fix हो चाहेगा आपका second method जो है इसका वह आप settings open करोगे taskbar पर क्लिक करोगे यहाँ पर gear box पर क्लिक करोगे gear button पर क्लिक करोगे मिट से आप settings पर क्लिक करोगे इसके बाद आप ease of access इस पर जाओगे इसके बाद आप left side पर scroll down करोगे और यहाँ पर keyboard का option है आप इस पर क्लिक करोगे scroll down करोगे यहाँ पर use filter keys आपने इसको make sure करना कि यह off हो अगर यह on होंगी तो आपका keyboard slow move कर सकता है slow write कर सकता है या फिर slow perform कर सकता है तो इसको आपने हमेशा off रखना है तो यह दो method थे जिनके दुरूँ आप अपने keyboard को fast कर सकते हो जो हमने first option देखा था वहाँ भी यह box दिया गया है इसमें भी आप type करके देख सकते हो तो एसपोस हम यहां पर decouper and press कर रहे हैं तो यह देखें fast लिख जा रहा है तो अगर हम speed को slow कर देते हैं और अब हम decouper and press कर रहे हैं तो यह देखें कितना slow motion में लिखा जा रहा है तो ऐसे आप यहां से भी इसको check कर सकते हैं अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं लेकिन अगर आप keyboard slow move कर रहे हैं तो इसको fast कर दें तो यह set हो जाएगा इसके अलावा यहां पे cursor blink rate है इसको fast और slow कर सकते हो जैसे कर हम slow कर दूंगा तो यह देखें अब यह blinking बिल्कुल बांद कर गया slow motion में हो चुका है अब हम इसको normal रखते हैं तो यह normal है अगर हम इसको fast कर दें तो यह fastly blink करना start कर देगा तो ऐसे आप blinking speed को भी adjust कर सकते हैं उम्मीद करता हूंगा आपको यह चोटा सा टिप चोटा सा ट्रिक अच्छा लगा होगा इफ यह लाक इस वीडियो प्लीज समाप और कमेंट ब्लोव थैंक्यू सूमच पर वाचिंग अलाफेज